आप सभी को जय जय सिया राम। सनातन संस्कृति में जितने भी व्रत और उपवास कहे गए हैं, उन सब व्रत और उपवासों में नवरात्रि व्रत सर्वश्रेष्ठ माना गया है। देवी भागवत ने इस व्रत की स्वयं महिमा गाई है और कहा है कि ज्ञानदम मोक्षदम चैव सुख संतान वर्धनम शत्रुनाशकरम कामम नवरात्र व्रतम सदा। नवरात्रि व्रत सर्वदा ज्ञान तथा मोक्ष को देने वाला, सुख तथा संतान की वृद्धि करने वाला एवं शत्रुओं का पूर्ण रूप से विनाश करने वाला है। इसलिए हर मनुष्य को नवरात्रि का यह व्रत करना चाहिए। जो भी मनुष्य, जैसे आप ऑफिस जाते हैं, काम करते हैं, बिजनेस व्यापार करते हैं, अगर आप पूरे नौ दिन तक यह उपवास नहीं रह सकते तो उसके लिए भी श्रीमद् देवी भागवत के तृतीय स्कंध के छब्बीसवें अध्याय में आया है कि सप्तम्याम च तथाष्टम्याम नवम्याम भक्तिभावतः त्रिरात्रिकरणात् सर्वं फलम भवति पूजनात्। अर्थात अगर आप पूरे नौ दिनों का व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो सप्तमी, अष्टमी और नवमी इन तीन दिनों को व्रत करें, कन्या का पूजन करें, तो आपको पूरे नौ दिन व्रत करने का फल प्राप्त हो जाएगा। ध्यान रहे, यह बात अशक्य लोगों के लिए है जो पूरे नौ दिन व्रत नहीं कर पाए, कर पा रहे हैं। अब कन्या पूजन कैसे करना चाहिए, मुख्य आज का विषय यह है। तो कन्या पूजन के लिए श्रीमद् देवी भागवत के तृतीय स्कंध में आया है कि कुमारिका तुषा प्रोक्ता द्विवर्षा या भवेद्विह त्रिमूर्तिश्च त्रिवर्षा च कल्याणी चतुरब्दिका रोहिणी पंचवर्षा च षड्वर्षा कालिका स्मृता चंडिका सप्तवर्षा स्यात् अष्टवर्षा च शांभवी नववर्षा भवेत् दुर्गा सुभद्रा दस वर्ष की। अर्थात पहले वर्ष की कन्या को छोड़कर, शास्त्र कहता है, श्रीमद् देवी भागवत में ही आया है कि एक वर्ष की कन्या का पूजन नहीं करना चाहिए। श्लोक है, एक वर्षा न कर्तव्या कन्या पूजा विधौ नृप परमज्ञात भोगानाम गंधादीनाम च बालिका। उसका कारण यह है कि एक वर्ष की कन्या का पूजन क्यों ना करें, तो उसका कारण यह है कि वह एक वर्ष की कन्या गंध और भोग पदार्थ जो हैं उनका स्वाद निर्णय करने में समर्थ नहीं होती है, उसे गंध इत्यादि वस्तुओं का, भोग इत्यादि वस्तुओं का स्वाद का ज्ञान नहीं रहता है। इसलिए जो है एक वर्ष की कन्या का पूजन ना करने का विधान है। वह कन्या ही है, देवी के स्वरूप में ही है, परंतु जब हम नवकन्याओं का पूजन करते हैं तो उस समय दो वर्ष की कन्या से लेकर के दस वर्ष की कन्या तक का ही पूजन का विधान है।
दो वर्ष की कन्या कुमारी के नाम से है, तीन वर्ष की कन्या त्रिमूर्ति के नाम से, चार वर्ष की कन्या कल्याणी के नाम से, पाँच वर्ष की कन्या रोहिणी के नाम से है, छः वर्ष की कन्या कालिका के स्वरूप में, सात वर्ष की कन्या चंडिका के स्वरूप में होती है, आठ वर्ष की कन्या शांभवी के नाम से जानी जाती है, नौ वर्ष की कन्या दुर्गा के स्वरूप में होती है तथा दस वर्ष की कन्या सुभद्रा के रूप में आकर के हम सबका पूजन स्वीकार करती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि कन्या पूजन किस प्रकार से हो, तो प्रतिदिन, अर्थात जैसे प्रतिपदा है तो एक कन्या का पूजन जो दो वर्ष की है, द्वितीया है तो तीन वर्ष वाली कन्या का पूजन, तृतीया है तो चार वर्ष वाली कन्या का पूजन, इस प्रकार से प्रतिदिन कन्या पूजन करने का विधान है। अगर आप प्रतिदिन पूजन नहीं कर सकते हैं तो अष्टमी के दिन कन्या पूजन करना चाहिए, ऐसा श्रीमद् देवी भागवत में उल्लेख है। उसका कारण भी है, अगर आप कहेंगे तो हम किसी अन्य वीडियो में इसका कारण भी आपको अवश्य बताएंगे। अभी तक हमारी यह जो जानकारी है ग्रंथों से उद्धृत है, आपको कैसी लगी हमें अवश्य कमेंट के माध्यम से बताएं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं और हमारा यह वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट के माध्यम से बताएं। धन्यवाद।